नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। बीजेपी 17 सितंबर से प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर जम्मू कश्मीर में शुरू करेगी सेवा समर्पण अभियान। गुज्जर बकरवाल और गद्दी सिप्पी समुदाय के लोगों को मिली बड़ी सौगात। देश विदेश से पर्यटकों का ट्रेन से कश्मीर पहुंचने का सपना जल्द होगा साकार। और जेकेएसएसबी ने परीक्षा शेड्यूल किया जारी, 25 सितंबर से होगी परीक्षा शुरू। अब खबरें विस्तार से। प्रदेश भारतीय जनता पार्टी जनसेवा के कार्यक्रमों का आयोजन करने के लिए 17 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर जम्मू कश्मीर में अपना सेवा समर्पण अभियान शुरू करेगी। देश में नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री के रूप में जनसेवा के 20 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में भाजपा का यह अभियान 17 सितंबर से शुरू होकर 7 अक्टूबर तक जारी रहेगा। नरेंद्र मोदी ने 7 अक्टूबर 2001 को पहली बार गुजरात के मुख्यमंत्री की जिम्मेवारी संभाली थी। इस समय प्रदेश में बैठकों का आयोजन कर पार्टी जम्मू व कश्मीर संभाग में अभियान को कामयाब बनाने के लिए तैयारियां कर रही है। इस सिलसिले में राष्ट्रव्यापी अभियान के प्रभारी व राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक कर जम्मू कश्मीर में सेवा समर्पण अभियान के कामयाब बनाने के लिए की गई तैयारियों का जायजा लिया। इस बैठक के बाद प्रदेश भाजपा के नेता वर्चुअल बैठकों के में जिला प्रधानों से मंडल स्तर पर अभियान को कामयाब बनाने के लिए किए गए प्रबंधों का जायजा ले रहे हैं। प्रदेश मुख्यालय में इस अभियान को लेकर प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना भी जल्द बैठक करेंगे। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने को गुज्जर बकरवाल और गद्दी सिप्पी समुदाय के लोगों को तोहफा दिया। इस दिन को उन्होंने ऐतिहासिक करार देते हुए कहा कि वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहत गुज्जर बकरवाल और गद्दी सिप्पी समुदाय के लाभार्थियों को व्यक्तिगत और सामुदायिक अधिकार प्रमाण पत्र सौंपे गए। ये केंद्र शासित प्रदेश की वंचित जनजातीय आबादी के लिए सशक्तिकरण और समृद्धि के नए युग की शुरुआत करेगा। उपराज्यपाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया और कहा कि उनके आदर्शों का ईमानदारी से पालन करते हुए हम जनजातीय समुदाय को उचित अधिकार देने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। हमारे आदिवासी भाइयों और बहनों के लिए एक नई न्याय संगत सामाजिक व्यवस्था बनाने के लिए ऐसे कई और निर्णय लिए जा रहे हैं। देश विदेश से पर्यटकों का ट्रेन से कश्मीर पहुंचने का सपना जल्द साकार होने वाला है। उम्मीद है कि वर्ष 2003 की शुरुआत में रेलगाड़ी से बारामूला तक पहुंच पाएंगे। उधमपुर बनिहाल बारामूला रेल सेक्शन में काम तेजी के साथ चल रहा है। ये बात रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कही। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने जम्मू दौरे पर आए हुए हैं और रेल मंत्री ने बताया कि जम्मू दौरे के दौरान उन्होंने रेल अधिकारियों के साथ बैठक कर जम्मू कश्मीर में जारी विकास कार्यों का जायजा भी लिया। रेलवे ढांचे के निर्माण में जो दिक्कत पेश आ रही है, उसे दूर करने के लिए जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल से बात भी की। रेलवे का निर्माण कार्य तेजी के साथ चल रहा है। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह, जिला आयुक्तों, पुलिस अधिकारियों और चुने हुए उम्मीदवारों से भी सहयोग लिया जा रहा है ताकि निर्माण कार्यों में किसी प्रकार की परेशानी न आए।
मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, आपके सांसद महोदय की बात, जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में मंत्री हैं, हमारे सबके बहुत ही सम्माननीय हैं, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी, जिन्होंने कसर नहीं रखी। जिस दिन से मैंने चार्ज संभाला, अश्विनी जी डीएमयू ट्रेन चलानी है, अश्विनी जी कटरा स्टेशन में ये करना है, अश्विनी जी जम्मू में ये देखना है। इतना मजा आता है उनसे बात करते ही, एकदम फोर्सफुली आपके प्रॉब्लम्स को डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी रखते हैं। कहीं भी कोई पॉइंट हो, एक, एक आग्रह के साथ, एक विश्वास के साथ, और एक बड़े भाई जैसे छोटे भाई को कहता है, अश्विनी ये करना यार, तो वो वाला जो फीलिंग है बड़ा अच्छा लगता है। तो मैं आज उनको भी धन्यवाद देना चाहता हूं कि जितना, जितना आग्रह के साथ आपकी सब बात वो रखते हैं, उनको भी मैं कंसल्ट करूंगा, उनके साथ सब विषयों पे चर्चा करूंगा। चर्चा करके कौन सी ट्रेन डेमू डीएमयू एक ट्रेन तो एक दिशा से चल पड़ी है ऑलरेडी, आपको पता ही है, उसको दूसरी दिशा से भी कैसे चलाना लोकल ट्रेन का, और बाकी जो ट्रेन्स हैं, विशेषकर जो तीन चार नाम भी लिए गए ट्रेन्स के, शताब्दी के, राजधानी के, पिंक सिटी वगैरह के, उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, पहले मैं प्रॉब्लम को स्टडी कर लूँ और आपको मैं दस या पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपके जनप्रतिनिधियों के जरिए से मैं आपको इसके विषय में बताऊंगा।
कोविड की स्थिति नियंत्रण में आने के बाद जम्मू कश्मीर सेवा चयन बोर्ड ने अपने परीक्षा शेड्यूल को शुरू कर दिया है। अगस्त में स्वास्थ्य और चिकित्सा विभाग में 1200 पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा आयोजित करने के बाद बोर्ड अब 25 सितंबर से 10 विभिन्न विभागों में 533 पदों पर सीबीटी परीक्षा शुरू करने जा रही है। कोविड के कारण जेकेएसएसबी का परीक्षा शेड्यूल काफी प्रभावित हुआ था। अब कोविड के मामलों में कमी आते ही बोर्ड ने परीक्षाओं के आयोजन का सिलसिला शुरू कर लिया है। परीक्षा के सफल आयोजन के लिए बोर्ड ने 20 से अधिक परीक्षा केंद्र स्थापित किए हैं। कोविड एसओपीज का पालन करते हुए परीक्षाओं का आयोजन किया जा रहा है। दक्षिण कश्मीर के अनंतनाग जिले के पहलगांव में जम्मू के डिग्याना निवासी तीन मजदूरों की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। बताते चलें कि तीनों की दो दिन पहले तबीयत खराब हुई, इन्हें अस्पताल में ले जाया गया, जहां तीनों ने दम तोड़ दिया। एक की मौत अनंतनाग के अस्पताल में हुई, जबकि दो ने श्री महाराजा हरि सिंह अस्पताल श्रीनगर में दम तोड़ा। मरने वालों में एक मजदूर हरियाणा का था, जो इन दिनों डगियाना में रहता था। पुलिस के अनुसार मरने वालों में प्रदीप कुमार उर्फ राजू, राहुल शर्मा व प्रिंस सिंह शामिल थे। राहुल हरियाणा के पानीपत के आवरा खड़ी गांव निवासी था, जो प्रीत नगर डिगियाना में रहता था। ये सभी पहलगाम में एक मकान में पेंट का काम कर रहे थे। 2 दिन पहले इन तीनों की तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया। पुलिस ने इस मामले की छानबीन शुरू कर दी है। कश्मीर संभाग के पुलवामा में आतंकियों ने मंगलवार को ग्रेनेड हमला किया। यह हमला मुख्य चौक पर तैनात सुरक्षा बलों को निशाना बनाकर किया गया। हालांकि ग्रेनेड सड़क पर जाकर फटा, जिसकी जद में आने से तीन स्थानीय नागरिक घायल हो गए। उन्हें उपचार के लिए नजदीकी अस्पताल ले जाया गया। उधर हमला करने के बाद फरार हुए आतंकियों की तलाश में इलाके की घेराबंदी कर अभियान चलाया गया। गौरतलब है कि बौखलाहट के चलते आतंकी संगठनों ने अपनी रणनीति में बदलाव किया है। वह हिट एंड रन के साथ साथ ग्रेनेड हमलों को अंजाम देने की साजिश रच रहे हैं, ताकि सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाया जा सके। इतना ही नहीं, ऐसी घटनाओं को ओवरग्राउंड वर्करों और हाइब्रिड आतंकियों द्वारा अंजाम दिया जा रहा है, ताकि अगर उनमें से कोई मारा या फिर पकड़ा जाता है तो आतंकी संगठनों को ज्यादा बड़ा धक्का ना लग सके।
अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and sons, authorised stockist, ACC cement, 45 transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर में अधिकतर आतंकियों का सफाया होने के बाद बौखलाहट के चलते आतंकी संगठनों ने अपनी रणनीति में बदलाव किया है। उनकी ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश है कि वह हिट एंड रन के साथ साथ ग्रेनेड हमलों को अंजाम दे, ताकि सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचा सके। इतना ही नहीं, ऐसी घटनाओं को ओवरग्राउंड वर्कर और हाइब्रिड आतंकियों द्वारा अंजाम दिया जा रहा है, ताकि अगर उनमें से कोई मारा या पकड़ा भी जाता है तो आतंकी संगठनों को ज़्यादा बड़ा धक्का ना लग सके। जम्मू कश्मीर पुलिस के महानिदेशक दिलबाग सिंह के अनुसार कश्मीर में मौजूदा शांतिपूर्ण माहौल को बरकरार रखने के लिए पुलिस आतंकियों और उनके समर्थकों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगी। उन्होंने श्रीनगर में बढ़ती घटनाओं पर चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि जो नए मॉड्यूल सक्रिय हुए हैं, वह पुलिस के रडार पर हैं और उनके खिलाफ जल्द ही कार्रवाई की जाएगी। डीजीपी दिलबाग सिंह के अनुसार श्रीनगर में करीब एक दर्जन के करीब ऐसे मॉड्यूल थे जो पिस्तौल से हत्याओं को अंजाम देते थे, उनका सफाया किया जा चुका है। उन्होंने ये भी कहा कि जब जब पुरानी टीम का सफाया होता है तो नई टीम उनकी जगह लेने की कोशिश करती है। डीजीपी ने कहा कि नई टीम की भी पहचान लगभग हो चुकी है और जल्द इनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि किसी का भी मारा जाना सुरक्षा एजेंसियों के लिए चिंता का विषय है। पुलिस द्वारा ऐसे लोगों को रडार पर रखा गया है।
सुरक्षा बलों को कश्मीर में आज एक बड़ी सफलता हाथ लगी। पुलवामा के पचार इलाके में सुरक्षा बलों ने जांच के लिए एक नाका लगाया था। इसी दौरान लश्कर तैयबा आतंकी संगठन का सक्रिय आतंकी गिरफ्तार किया है। उसके कब्जे से ग्रेनेड और हथियार बरामद हुए हैं। पकड़े गए लश्कर तैयबा के आतंकी की पहचान नौगाम के रहने वाले इशफाक अहमद डार के रूप में हुई है। फिलहाल उससे पूछताछ जारी है। जानकारी के अनुसार पुलिस और सेना की 44 राष्ट्रीय राइफल ने दक्षिण कश्मीर के पुलवामा जिले के पछार इलाके में नाका लगाया हुआ था। इसी दौरान उन्हें हाल ही में आतंकी संगठन लश्कर तैयबा में शामिल होने वाला इशफाक अहमद डार को पकड़ने में सफलता उन्होंने हासिल कर ली। इशफाक अहमद डार उर्फ मोमिन पुत्र नज़ीर अहमद डार कोठीपोरा छत्रगाम का रहने वाला है। वह अगस्त महीने से लापता था और बाद में वह लश्कर तैयबा आतंकी संगठन में शामिल हो गया था। राजौरी के रहने वाले मोहम्मद असलम ने प्रेस वार्ता कर बताया कि उन्हें उनके घर वालों से खतरा है। उन्होंने कहा कि ज़मीन को लेकर विवाद है और इसके लिए उन्हें बार बार धमकियां भी दी जा रही है। इसके लिए उन्होंने कंप्लेन भी दर्ज करवाई है। उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये भी कहा कि वे चाहते हैं कि पुलिस जल्द से जल्द कार्यवाही करे।
अब मसला ये है जी, आप मुझे, मैं जम्मू में 3 मरले में मैंने मकान, दो कमरे बनाए हुए हैं, तो आप मेरे बच्चों को और मुझे थ्रेट ये आ रही है जी आपको जान से मारा जाएगा। और इतनी तक भी उन लोगों ने किया जे वो इसके टैंक, पानी की टैंकी में कोई ऐसी चीज़ डाल, तो लिहाजा मेरी हुकूमत से, गवर्नर से, प्रधानमंत्री मोदी जी से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि ये ऐसे दरिंदे लोगों को देखा जाए और मेरे इसे गरीब मिस्कीन।
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।